आपदा प्रबंधन में थाना परिसर में आयोजित हुई कार्यशाला। सीपीआर देकर हार्ट अटैक मरीज की बचाई जा सकती है जान। कणिक श्रीवास्तव। आपदा प्रबंधन में सिखाए पुलिस आरक्षकों को और थानेदारों को बचाव के तरीके। आपात स्थिति में घायल लोगों की कैसे मदद करें, इस विषय को लेकर पुलिस अधीक्षक अमन सिंह राठौड़ ने एसडीओपी भांडेर के नेतृत्व में आपदा प्रबंधन में पुलिस कर्मचारियों के बेहतर प्रदर्शन करने एक कार्यशाला पुलिस थाना परिसर में आयोजित की गई। कार्यशाला में आपदा प्रबंधन और घायलों, हार्ट अटैक मरीजों को लेकर अनेक प्रकार के तरीकों से अवगत कराते हुए प्रशिक्षित किया गया। कार्यशाला में थाना पंडोखर से थाना प्रभारी अजय अम्बे, थाना डीपार से थाना प्रभारी रिपुदमन सिंह राजावत, थाना थरेट से थाना प्रभारी विजय सिंह लोधी, गोदन से थाना प्रभारी नीरज कुमार अपने पुलिस स्टाफ के साथ एवं क्षेत्र से आए तमाम ग्रामीण जन और होमगार्ड सैनिक आपदा प्रबंधन प्रशिक्षण में मौजूद रहे। कार्यशाला में प्रशिक्षण देते हुए प्लाटून कमांडर होमगार्ड आशीश्वर ने बताया कि आपदा राहत तीन तरह से हो सकती है। प्रथम, किसी व्यक्ति के पानी में डूबने से, किसी को वाहन दुर्घटना में घायल होने पर या किसी को अचानक हार्ट अटैक आ जाने पर हम तत्काल पीड़ित व्यक्ति को मदद कैसे करें। उपस्थित होमगार्ड सैनिकों, पुलिसकर्मियों और ग्रामीण जनों को मुख्य प्रशिक्षक प्लाटून कमांडर आशीश्वर ने बताया कि जब भी किसी व्यक्ति को राह चलते या यात्रा के दौरान हार्ट अटैक आ जाए तो उसे हम सीपीआर देना है। सीपीआर देने से पहले हमें उसके परिजनों से इसकी परमिशन लेनी है और एम्बुलेंस 108 को सूचना देनी चाहिए। सीपीआर तीन तरह से दी जा सकती है, पहली सांस के द्वारा, दूसरी ब्रीथ चेक कान नाक द्वारा और तीसरी पल्स चेक द्वारा। सरल शब्दों में एयर ब्रीथ और सर्कुलेशन यानी एबीसी के माध्यम से सीपीआर दी जा सकती है। डूबने पर व्यक्ति को सीधा लिटाकर उसके पेट में पा, भरा पानी निकालने की विधि बताएं और दुर्घटनाग्रस्त हुए व्यक्ति को कैसे इलाज दें उसके विषय में भी विस्तार से जानकारी दी। पीसीआर किसे कितना दें इस विषय पर बताया कि बालक की छाती को सिर्फ ढाई सेंटीमीटर तक दबाना है और बड़े व्यक्ति की छाती को चार से पाँच सेंटीमीटर तक प्रेशर करना है। उसके मुंह पर अपने मुंह से हवा देना चाहिए और इस दौरान मुंह पर रूमाल आदि कोई साफ कपड़ा रखना चाहिए। भांडेर एसडीओपी कर्णिक श्रीवास्तव ने आपदा प्रबंधन से सबकी भागीदारी पर जोर देते हुए कहा कि यदि समय पर किसी मरीज को पीसीआर या मदद मिल जाए तो उसकी जान बचाई जा सकती है। थाना प्रभारी परमानंद शर्मा ने पीसीआर माध्यम से ट्रैफिक प्रभारी सोनम पराशर द्वारा दिए गए पीसीआर का उदाहरण देते हुए बताया कि एक बुजुर्ग अचानक हार्ट अटैक से सड़क पर गिर पड़ा तो सोनम पराशर द्वारा उस मरीज को पीसीआर देकर उसकी जान बचाई गई थी। उनके इस कार्य की विभाग में बहुत सराहना हुई। उन्हें विभाग और गृह मंत्री से पुरस्कृत किया गया। ऐसे प्रशिक्षण हमें ज्ञान देते हैं। आपदा प्रबंधन की जानकारी होने पर हम भी किसी व्यक्ति की जान बचा सकते हैं। प्रशिक्षण में ब्लॉक मेडिकल ऑफिसर ने भी अपने विचार व्यक्त किए। शिवरमन सिंह राठौर, रिपोर्टर।